नमस्कार, मैं हूं Dr.Vishruti Sharma और आज हम बात करेंगे पांच ऐसे signs जो HIV में आपको खुद से डायग्नोस करने में हेल्प कर सकते हैं अगर आप संभावित पेशेंट हैं तो। तो बात करते हैं इस बारे में कि क्या वो ऐसे पांच सिम्टम्स हो सकते हैं जो आप खुद से HIV को डायग्नोस कर सकते हैं अगर आप कभी अपने पिछले टाइम में HIV से एक्सपोज हुए थे तो। तो पहला क्या सिम्टम रहेगा? पहला रहेगा सोर थ्रोट। अगर आपको कभी अचानक से गला खराब मिलता है अपना और वो गला जो है वो लंबे टाइम तक, मतलब नॉर्मल से जैसे जुकाम में, बुखार में जैसा गला खराब होता है, उससे ज़्यादा टाइम में आपका जो है वो ठीक नहीं हो रहा है, दवाई ले लिया, सब कर लिया, पर वो गला जो है वो ठीक नहीं हो रहा है, वो खराश जो है आपके बनी रह रही है, तो हो सकता है कि आपको HIV हो। ऐसा क्यों होता है? ऐसा HIV की वजह से होता है कि आपका इम्यून सिस्टम वीक हो रहा है, लगातार बन रहा है। इससे क्या होता है, आपके जीभ में और जो मुंह के पीछे के जो हिस्सा है, जैसे जहाँ पे टॉन्सिल्स होते हैं, वहाँ पे भी वाइट पैचेस आपको मिलेंगे। ओरल फंगल इन्फेक्शन आपको मिल सकता है, जिसको ओरल थ्रश क्या कहा जाता है, जिससे आपके और भी ज़्यादा आपको बीमार होने के चांसेस आपके बढ़ जाते हैं। दूसरा क्या रहता है, मसल और जॉइंट का पेन। जो आपकी मांसपेशियां रहती हैं, जो आपके जॉइंट्स होते हैं, जोड़ होते हैं हड्डियों के, वहाँ पे भी पेन रहता है। क्यों? क्योंकि जो इम्यून सिस्टम होता है, यानी कि जो HIV virus होता है, वो इम्यून सिस्टम पे अटैक करता है, सी डी फोर सेल्स को डिस्ट्रॉय करता है। सी डी फोर सेल्स को डिस्ट्रॉय करने की वजह से आपके जो मसल्स और जॉइंट्स हैं वहाँ पे पेन शुरू होता है। तीसरा जो सिम्टम होता है उसको कहेंगे हम डायरिया। डायरिया यानी दस्त लगना। दस्त कैसे लगेंगे? लगातार बनते रहेंगे, कुछ भी दवाई लेने से ठीक नहीं होंगे। लगातार जो दस्त बनते हैं उससे आपको डिहाइड्रेशन होता है और मैलन्यूट्रिशन भी होता है। साथ ही साथ आपके शरीर में थकान और आ, कमज़ोरी भी आएगी। इसके अलावा और क्या रहेगा कि आपके बॉडी में फीवर भी बन सकता है। बार बार डायरिया होने की वजह से आप जो है वो थकावट महसूस करेंगे। इसका treatment भी अगर आप सिम्टोमेटिक treatment भी लेते हैं, यानी कि आप दस्त रोकने की दवाई भी लेते हैं, तो वो थोड़े टाइम के लिए रुकेगा, फिर वापस बन जाएगा। क्यों? क्योंकि जो इंटेस्टाइन्स जो होती हैं, जो आपकी आंतें होती हैं, वहाँ पे भी वायरस जो है वो अटैक करता है, इम्यून सिस्टम जो है वो एक्टिवेट रहता है। साथ ही साथ क्या हो सकता है, आपका जो इम्यून सिस्टम है वो ट्रिगर होके कोई भी तरह की ऑटो इम्यून डिजीज ऑटो इम्यून डिजीज जैसे कि H L A B twenty seven है, आर्थराइटिस है, एस एल ई है, है ना, ये सारी बीमारियां जो हैं वो अपने आप आपको इम्यून सिस्टम खुद बना देता है, यानी वो खुद ज़्यादा हाइपर एक्टिव होके, ट्रिगर होके अपनी ही स्किन, अपनी ही बॉडी को वो आ, दुश्मन बन समझ के डिस्ट्रॉय करने लग जाता है, जिनकी वजह से अर्थ arthritis, H L A B twenty seven जैसी बीमारियां होती हैं। इसके अलावा आपके जो lymph नोड्स हैं उनमें भी स्वेलिंग आ सकती है। एक और lymph नोड्स कहाँ कहाँ होते हैं ये तो आपको पता ही है, जैसे जो आपके खाली एरियाज होते हैं, जैसे ये है आर्म पिट्स है, आपका जो ग्रोइन रीजन होता है वहाँ पे होता है। एक और एक जो है इम्पोर्टेंट इसका सिम्टम रहता है जिसको हम स्किन रैश या फिर रेड स्पॉट्स बोलते हैं या बम्प्स भी बोलते हैं। ये क्या होता है, ऐसे रेड कलर के या पर्पल कलर के स्पॉट्स जो होते हैं रैश जैसा, वो आपके हाथ पैर पे या फिर आपके मिडल जो बॉडी है, आपके बॉडी में कहीं भी एक रेड स्पॉट्स बन जाते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा इची इचीनेस रहती है, खुजली आती है और discomfort भी रहता है। अब डॉक्टरी की भाषा में इसको मैक्यूलो पैपुलर रैश कहते हैं। ऐसे तो बहुत तरह के रैश HIV में पाए जाते हैं, पर सबसे कॉमनली जो रैश मिलता है ये मैक्यूलो पैपुलर रैश होता है। एक छोटा सा फ्लैट या फिर कभी-कभी उभरा हुआ भी ये पैच जो है ये बन जाता है। अगर आप HIV से प्रभावित हैं, HIV से ग्रस्त हैं, या फिर आपको ऐसी शंका है कि आपको HIV हो सकता है, तो ये सिम्टम्स अगर आपको आ रहे हैं तो आप ज़रूर अपने नज़दीकी डॉक्टर से दिखाइए। और अगर आपको हमसे कंसल्ट करना है तो स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल या फिर व्हाट्सएप करके हमें आप कंसल्ट कर सकते हैं। अपनी कोई भी क्वेरी हो वो आप हमसे क्लियर कर सकते हैं। मन में कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए। HIV का फोबिया भी एक बहुत बड़ी बीमारी है जिसके लिए हमने एक पहले video डाली थी। HIV के सिम्टम्स के बारे में आज video डाल रहे हैं। इसके बाद भी हम बहुत सारी इससे रिलेटेड वीडियोस डालेंगे। तो अगर आप हमें वीडियोस पसंद आती हैं तो आ, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके बताइए कि आपको हमारे वीडियोस कैसी लगती हैं, इन्फॉर्मेटिव लगती हैं कि नहीं, और किस टॉपिक पे हमें video बनानी चाहिए ये भी बताइए। और ऐसी बीमारियों से रिलेटेड अगर आपको वीडियोस देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।